Everyone, welcome back to Parcham. I am Pooja. आज हम डिस्कस करेंगे Dada Saheb Phalke international film festival awards के बारे में। हम देखेंगे किन्हें किस कैटेगरी में कौन से अवार्ड्स दिए गए हैं और काफ़ी कुछ बातें हमें सीखने को मिलेंगी। साथ ही साथ पूरे सेशन में आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे जिनके आंसर आप हमको कमेंट सेक्शन में देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। दादा साहब फाल्के नेशनल जो फिल्म फेस्टिवल अवार्ड्स होते हैं वो अलग होते हैं और Dada Saheb Phalke international film festival awards अलग होते हैं, ठीक है। जो दादा साहब फाल्के नेशनल अवार्ड्स दिए जाते हैं ना, वो एनुअली दिए जाते हैं। 1969 से, उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरुआत की गई थी, जबकि Dada Saheb Phalke international film festival award जो है वो पिछले छह सालों से ही, मतलब ये छठवां ही अवार्ड आप कह सकते हैं। I think 2012 से इनकी शुरुआत की गई है। तो ये बेसिकली थोड़ा सा डिफरेंस है। दूसरी बात ये है यहाँ पे कि दादा साहब फाल्के नेशनल अवार्ड जो है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिए जाते हैं, जबकि Dada Saheb Phalke international film festival award जो है वो आपको ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, ये जो इसका इनका ट्रस्ट है ना ऑर्गेनाइजेशन, उनके द्वारा ये दिए जाते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंस है। और यहाँ पर ये अवार्ड जो दिए जा रहे हैं वो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल अवार्ड्स दिए जा रहे हैं, ठीक है। कहाँ पर हो रही है सेरेमनी और किन किन लोगों को ये अवार्ड मिले हैं, आइए एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले Dada Saheb Phalke international film festival award जो है वो ताज लैंड्स एंड में मुंबई में 20 फरवरी को दिए गए, आज़ादी का अमृत महोत्सव के साथ, ठीक है। दादा साहब फाल्के अवार्ड जो है वो एनुअली दिए जाते हैं by the government of India, और जबकि Dada Saheb Phalke international film festival award जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा दिए जाते हैं। It has been only six years since the award started. अब बात हो रही दादा साहब के बारे में। अब कौन है दादा साहब, क्या इनका कंट्रीब्यूशन है, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। कुछ स्टैटिक क्वेश्चंस आपको यहाँ से कवर हो जाएंगे और फिर हम करंट अफेयर्स पे बात करेंगे। दादा साहब जो हैं वो फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कहलाते हैं। इन्होंने 95 फिल्म्स बनाई हैं। साथ ही साथ इन्होंने ही पहली फिल्म बनाई थी जिसका नाम है राजा हरिश्चंद्र। राजा हरिश्चंद्र जो मूवी है वो बेसिकली एक मूक मूवी, मूवी है, मतलब उसमें कुछ भी साउंड नहीं है, कुछ भी बोला नहीं गया है, लेकिन वो हमारे इंडियन सिनेमा की पहली मूवी है राजा हरिश्चंद्र, जो कि दादा साहब फाल्के जी के द्वारा बनाई गई थी। इसलिए दादा साहब फाल्के जी को जो है फादर ऑफ इंडियन सिनेमा कहा जाता है। Dada Saheb Phalke award is the India highest award in cinema. Cinema के क्षेत्र में सबसे बड़ा दिया जाने वाला अवार्ड दादा साहब फाल्के अवार्ड है। इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के डेवलपमेंट के लिए ये अवार्ड दिया जाता है by the ministry of information and broadcasting, जिसके अंतर्गत एक स्वर्ण कमल भी दिया जाता है और आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा 10 लाख रुपए कैश प्राइज भी दिया जाता है, ठीक। अब यहाँ पे दादा साहब फाल्के अवार्ड की शुरुआत 1969 में हुई थी by the government of India. यहाँ पे दादा साहब फाल्के जी का कंट्रीब्यूशन को याद करने के लिए अवार्ड दिए जाते हैं। बेसिकली इनका जन्म जो है वो 1870 में महाराष्ट्र में हुआ था और इनकी जो डेथ है वो 1944 में हुई थी।
ठीक है, इन्होंने राजा हरिश्चंद्र मूवी बनाई थी 1913 में। अगर यहाँ पे बात कर ली जाती कि पहली साउंड फिल्म कौन सी थी, क्योंकि इस मूवी में तो कोई साउंड था नहीं, तो पहली जो साउंड फिल्म थी वो आलम आरा थी, लेकिन वो दादा साहब फाल्के जी के द्वारा डायरेक्टेड नहीं की गई है। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं पहली पर्सन जिनको dada saheb phalke award दिया गया था, तो उनका नाम है यहाँ पे देविका रानी। तो देविका रानी वो पहली पर्सन है या पहली एक्ट्रेस है जिनको dada saheb phalke award दिया गया था और अभी तक 51 अवार्डीज हो चुके हैं। अगर हम 51 नंबर के अवार्ड की बात करते हैं तो रजनीकांत जी को दिया गया था in sixty seventh national film award ceremony में। तो इक्यावनवें नंबर पे किसे दिया गया है? रजनीकांत जी को दिया गया है। पचासवें नंबर पे अमिताभ बच्चन जी को दिया गया है। पहले नंबर पे देविका रानी जी को ये अवार्ड दिए गए थे। क्लियर। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट आप याद रख सकते हैं कि पृथ्वीराज कुमार, ए, सॉरी, पृथ्वीराज कपूर और विनोद खन्ना, ये दो ऐसे एक्टर हैं जिनको इनके निधन के बाद, इनकी डेथ के बाद ये अवार्ड्स दिए गए हैं। तो ये दो पर्सन, इनका नाम याद रख लीजिएगा। अब कई सारे सिबलिंग के पेयर्स भी मिलते हैं जिनको dada saheb phalke award दिया गया है, जैसे कि लता जी। लता जी और उनकी सिस्टर का नाम क्या है? आशा जी। तो लता जी और आशा जी को भी ये अवार्ड दिया गया है। लता जी को 1989 में और आशा भोसले जी को 2000 में जो है वो dada saheb phalke award दिया गया। इसके अलावा बी आर चोपड़ा और यश चोपड़ा, ये भी सिबलिंग्स हैं, इनको भी अवार्ड दिया जा चुका है। राज कपूर, शशि कपूर, इनको भी अवार्ड दिया जा चुका है। तो ये कुछ पेयर्स हैं सिबलिंग के जिनको dada saheb phalke award मिले हैं। तो कितने अवार्ड जा चुके हैं? 51 जा चुके हैं। ठीक, तो चलिए अब इन्हीं पे जो भी हमने <laughs> चीज़ें आपको सिखाई हैं इसी पे बेस्ड हम क्वेश्चन देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct about the Dada Saheb Phalke. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? First recipient of the Dada Saheb Phalke award was Kanan Devi. दूसरा है Dada Saheb Phalke award was given for the first time in 1969। तीसरा है Dada Saheb Phalke award is India highest award in cinema. और चौथा है कि dada saheb phalke award जो है वो हर साल दिया जाता है। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है वो आपको बताना है। और दूसरा है which of the following film is not made by the Dhundiraj Govind Phalke, जिनको दादा साहब फाल्के के नाम से भी जाना जाता है। इनमें से कौन सी मूवी उन्होंने नहीं बनाई है? ठीक है, तो इन दोनों प्रश्नों के आंसर आप हमको कमेंट सेक्शन में देंगे, सही आंसर भी मैं आपको वहीं बताऊंगी। तो आइए हम बात करेंगे Dada Saheb Phalke international film festival award जो कि मुंबई में दिए गए हैं। तो सबसे पहली बात करते हैं film of the year. Film of the year का अवार्ड दिया गया है पुष्पा द राइज के लिए। अल्लू अर्जुन जी ने इसमें काम किया है। तो पुष्पा मूवी जो कि रेड सैंडलवुड पे बेस्ड है, उस मूवी के लिए film of the year award Pushpa को दिया गया है। अब बेस्ट मूवी के बारे में बात करते हैं तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है वो शेरशाह को दिया गया है। ठीक है, शेरशाह मूवी में आपको दो एक्टर देखने को मिले थे, कौन कौन? एक तो सिद्धार्थ मल्होत्रा देखा थे और दूसरे कियारा अडानी दिखी थी। तो सिद्धार्थ और कियारा को भी सेपरेट कुछ अवार्ड्स दिए गए हैं, वो भी हम देखते हैं। तो सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा अडानी की जो मूवी थी शेरशाह, इसको बेस्ट मूवी का अवार्ड दिया गया है Dada Saheb Phalke international film festival award में। साथ ही साथ यहाँ पे critics best actor Sidharth Malhotra को शेरशाह के लिए और critics best actress Kiara Adani को, आडवाणी को दिया गया है शेरशाह मूवी के लिए। तो ये आपके चार अवार्ड्स हो गए। कौन कौन से? पहला अवार्ड हमने देखा film of the year Pushpa, best film Shershaah, और फिर उन दोनों के जो एक्टर्स थे सिद्धार्थ और कियारा, इनको क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेस दिया है। अब बात करते हैं बेस्ट एक्टर अवार्ड के बारे में। तो बेस्ट एक्टर अवार्ड जो है वो रणवीर सिंह को दिया गया है इनकी मूवी 83 के लिए। इस 83 मूवी ने इन्होंने कपिल देव का किरदार निभाया था, तो रणवीर सिंह जी को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड कीर्ति सेनन को दिया गया है मी बी मूवी के लिए। इसमें इन्होंने एक सैरोगेसी मदर का रोल प्ले किया था, जिसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। तो बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्टर एक्ट्रेस याद हो गए, रणवीर सिंह और कृति सेनन। चलिए अगली बात करते हैं outstanding contribution to film industry. तो पूरा फिल्म इंडस्ट्री में अपने करियर को डिवोट करने के लिए, अपने करियर को यहाँ पे देने के लिए बेस्ट कंट्रीब्यूशन के लिए जो अवार्ड दिया गया है वो आशा पारेख को दिया गया है। तो सही आंसर है आशा पारेख। अच्छा, इसके अलावा अगर हम बेस्ट डायरेक्टर की बात करते हैं तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड केन घोष को दिया गया है। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं best actor in supporting role. तो best actor in supporting role जो है वो सतीश कौशिक जी को गया है। कागज में इन्होंने सपोर्टिंग रोल में काम किया था। ठीक है, best actress in supporting role के लिए लारा दत्ता को दिया गया है। लारा दत्ता जी ने बेल बॉटम में काम किया था। ओके, चलो अगली बात करते हैं बेस्ट डेब्यू। अब डेब्यू का अवार्ड यहाँ पे सुनील शेट्टी के बेटे अहान शेट्टी को मिला है, इनकी जो मूवी आई थी तड़प, उसके लिए। तो इन्होंने बेस्ट डेब्यू अवार्ड हासिल किया है Dada Saheb Phalke international film festival award में तड़प मूवी के लिए। चलिए अगली बात करते हैं critics best film Sardar Udham Singh को गई है। ठीक, एक्टर एक्ट्रेस हमने पहले ही देख लिए थे, अब ये फिल्म हो गई सरदार ऊधम। नेक्स्ट बात करते हैं बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म किसे दिया है? अनदर राउंड को दिया गया है। इसके अलावा बेस्ट वेब सीरीज का अवार्ड जो है वो कैंडी को दिया गया है। अब अगली बात best actor in a web series. तो वेब सीरीज में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मनोज बाजपेयी जी को दिया गया है, फैमिली मैन टू में इन्होंने काम किया था, उसी के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। Best actress in a web series award किसे दिया गया है? रवीना टंडन जी को दिया गया है, इन्होंने अरण्यक में काम किया था इसके लिए। तो सीरीज कौन सी हो गई बेस्ट? कैंडी, फिर इसके एक्टर मनोज वाजपेयी और एक्ट्रेस रवीना टंडन। तो ये तीन याद हो गए। तो आपको क्या क्या याद होना है? पहली चीज आपको बेस्ट फिल्म, तो बेस्ट फिल्म शेरशाह था, बेस्ट एक्टर रणवीर सिंह थे और बेस्ट एक्ट्रेस जो है वो कृति सैनन है। ठीक है, इसके बाद critics best film Udham Singh, Sardar Udham के लिए, एक्टर उसमें सिद्धार्थ मल्होत्रा जी के लिए और दूसरा कियारा आडवाणी के लिए। अब बेस्ट सीरीज यहाँ पे वेब सीरीज में कैंडी, उसके बाद एक्टर में मनोज वाजपेयी और एक्ट्रेस में रवीना टंडन। इतनी चीजें याद हो गई तो तीन तीन आपने यहाँ पे याद कर लिए। चलो अगली बात करते हैं बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल। तो मेल में विशाल मिश्रा जी को और फीमेल में कनिका कपूर। तो कनिका कपूर और विशाल मिश्रा को बेस्ट प्लेबैक सिंगर मेल और फीमेल के लिए दिया गया है। नेक्स्ट है बेस्ट शॉर्ट फिल्म। तो बेस्ट शॉर्ट फिल्म पौली के लिए दिया गया है। और television series of the year का अवार्ड गया है अनुपमा के लिए। स्टार प्लस पे शो आता है अनुपमा, उसके लिए television series of the year का अवार्ड दिया गया है। क्लियर, सारे अवार्ड्स क्लियर हो गए। तो इतने अवार्ड्स आपको याद करने हैं। साथ ही साथ parcham की टीम ने आप लोगों के लिए कंप्लीट SSC जीए कोर्स तैयार किया है जो कि parcham के एप्लीकेशन पे अवेलेबल है। आप website या एप्लीकेशन पे विजिट करके उस कोर्स को परचेस कर सकते हैं। साथ ही साथ कोड 12 का यूज अगर आप करेंगे तो आपको एडिशनल 12% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो फटाफट एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं। Dada Saheb Phalke international film festival award, film of the year Pushpa the rise, best film Shershaah, best actor Ranveer Singh और best actress Kriti Sanon, best director Ken Ghosh और outstanding contribution to the film industry Asha Parekh, best actor in a supporting role Satish Kaushik Kaagaz के लिए, best actress in a supporting role Lara Dutta Bell Bottom के लिए। फिर इसका अगला है best actor in a negative role, तो नेगेटिव रोल के लिए आयुष शर्मा, इन्हें दिया गया है। अगली बात करते हैं critics best film Sardar Udham, best actor Sidharth Malhotra और बेस्ट एक्ट्रेस इसमें कियारा आडवाणी। तो ये कुछ अवार्ड्स हैं जो हमने ब्रीफ में देखे, इनको रिवीजन आप करते रहिएगा। बस ये जो पोस्टर आपको दिख रहा है ना, इस पोस्टर को ही दो चार बार रिवीजन कर लो, इसी में से क्वेश्चन बनेगा। ठीक है, so thank you so much. I hope आप लोगों ने सेशन एंजॉय किया होगा। अगर आज की क्लास का PDF चाहिए तो parcham की website पे अवेलेबल हो जाएगा, वहाँ से PDF आज की क्लास का ले सकेंगे। Thank you, take care and bye bye.